नमस्ते, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Social Media का फ़ायदा क्या है, क्यों ये इंपॉर्टेंट है और कैसे आप अपनी Social Media presence को और भी बेहतर बना सकते हैं ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचेंगे तो फिर फ़ायदा भी आपको ही होगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। नमस्ते, स्वागत है आपका Teachmore पे। और जैसे आप जानते हैं Teachmore के माध्यम से आप अपने आप अपना एकेडमी लॉन्च कर सकते हैं, अपने कोर्सेज को बहुत ही आसानी से हज़ारों लाखों लोगों तक सेल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये वीडियो जो है आप Social Media के माध्यम से देख रहे हैं, मे बी यूट्यूब फेसबुक के माध्यम से देख रहे हैं। तो यूट्यूब फेसबुक क्या है? Social Media है। तो यहाँ पे Social Media बहुत ही एक इंपॉर्टेंट, एक बहुत ही पावरफुल टूल हो जाता है। यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं कि 4.6 बिलियन पीपल Social Media को यूज करते हैं ऑन अ रेगुलर बेसिस। तो इसलिए इतना बड़ा मार्केट क्यों छोड़ रहा है? तो चलिए अब अभी बात कर लेते हैं कि इसके बेनिफिट्स के बारे में। तो Social Media के बेनिफिट्स तो बहुत ही होते हैं। आप कोई भी प्रोडक्ट या सर्विस आज जब परचेज करते हैं तो Social Media बहुत ही ज़्यादा आपको इन्फ्लुएंस करता है। तो यहाँ पे भी आपको Social Media के माध्यम से अपने ऑडियंस को इन्फ्लुएंस करना है, अवेयर करना है और उनको अट्रैक्ट करना है ताकि आप उनको अपना प्रोडक्ट या सर्विस सेल कर सकें। तो यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है, ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर और ऑनलाइन के ऊपर या इंटरनेट के ऊपर डिपेंड करते हैं अपने आप को एडुकेट करने के लिए। तो इस वीडियो के माध्यम से आप खुद को एडुकेट कर पा रहे हैं Social Media के बेनिफिट्स के बारे में। तो इसी तरीके से हज़ारों लोग हर दिन, लाखों करोड़ों लोग हर दिन गूगल में जाके, यूट्यूब में जाके, Social Media में जाके खुद को एडुकेट करते हैं। और उसी के साथ साथ जब भी आप अपने बिजनेस का ऑनलाइन प्लेटफॉर्म तैयार करते हैं, Social Media आउटलेट को और भी स्ट्रॉन्ग करते हैं, तो इसमें फ़ायदा ये हो जाता है कि आपका एक ब्रांड आइडेंटिटी आप एस्टैब्लिश करते हैं, आपका अथॉरिटी लोगों को पता चलता है कि हाँ आपको इसके बारे में पता है, आपको एज अ एक्सपर्ट वो इंडस्ट्री में, वो Social Media में एस्टैब्लिश करता है। तो इसके लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स बहुत होते हैं। तो Social Media में आने का फ़ायदा क्या होता है? सबसे पहला फ़ायदा होता है कि आप Social Media के माध्यम से कम्युनिकेट कर सकते हैं। देश के प्रधानमंत्री हों या आपका फेवरेट इन्फ्लुएंसर, सब कोई Social Media को यूज़ करते हैं। ट्विटर भी हो सकता है, यूट्यूब भी हो सकता है, ताकि आपके साथ वो कम्युनिकेट कर सकें, आपको एक संदेश दे सके। उसी के साथ साथ आप कस्टमर नीड को एक्वायर कर सकते हैं, उसको मीट कर सकते हैं, उसको फुलफिल कर सकते हैं। उसी के साथ साथ आप ट्रस्ट भी बिल्डअप कर पाएंगे, क्योंकि जब भी आप अपने कस्टमर के साथ डायरेक्टली एंगेज कर रहे हैं, डायरेक्टली उनके साथ कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो फिर ट्रस्ट बिल्डअप होता है आपका कस्टमर के ऊपर, कस्टमर का आपके ऊपर। तो चलिए कुछ टिप्स डिस्कस करेंगे ताकि आप अपने Social Media presence को और बेहतर बना सकें और इफेक्टिव बना सकें। सबसे पहला चीज है आपको स्मार्ट गोल्स बनाना पड़ेगा। स्मार्ट का मतलब स्मार्ट तो है ही, पर इसका भी डेफिनेशन होता है, चलिए देख लेते हैं। स्मार्ट का मतलब होता है specific, measurable, achievable, relevant and time bound, यानी कि स्पेसिफिक टर्म्स है, मैं ज़्यादा इसको एक्सप्लेन नहीं करूंगा। आप स्मार्ट हैं ताकि आप स्मार्ट गोल को स्मार्ट तरीके से समझ के उसको स्मार्ट तरीके से इंप्लीमेंट कर सकें। तो इसलिए आपका जो भी Social Media स्ट्रैटेजी होगा या जो भी मैसेज आप कन्वे करना चाहते हैं, जो भी प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में बताना चाहते हैं, उसको specific, measurable, achievable, relevant and time bound तरीके से आपको अपने कस्टमर तक पुश करना पड़ेगा, पहुंचाना पड़ेगा। और उसी के साथ साथ आपको अपना ऑडियंस भी आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप कोर्स सेल कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल क्लास 9 के स्टूडेंट को, तो अभी आप हर एक को तो एड्रेस नहीं करेंगे, सिर्फ उसी ऑडियंस को एड्रेस करेंगे जो क्लास नाइन सीबीएसई में पढ़ते हैं या कोई स्पेसिफिक जिसको आप एड्रेस करना चाहते हैं, जिसको आप अपना जो सोल्यूशन है वो प्रोवाइड करना चाहते हैं। तो इस जगह पे आपको समझना है not everyone is your customer, not everyone is your audience, यानी आपको थोड़ा सा स्पेसिफिक टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा अपने ऑडियंस को तैयार करने में, अपने ऑडियंस को आइडेंटिफाई करने में, अपने ऑडियंस को टारगेट करने में। इसलिए जब आप अपना ऑडियंस आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो आपको पता चलेगा कि उनका क्या प्रॉब्लम होता है। जैसे मैंने बताया कि क्लास नाइन के स्टूडेंट है, आपको पता होगा कि उनको कहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है, मे बी उनको रिविजन में प्रॉब्लम हो रहा है, मे बी उनको एग्जाम प्रिपरेशन में प्रॉब्लम हो रहा है, मे बी उनको सिलेबस खत्म करने का प्रॉब्लम हो रहा है। तो उस जगह पे उस चैलेंज को जब आप आइडेंटिफाई आइडेंटिफाई करते हैं, तब उसका सोल्यूशन जब आप प्रोवाइड करते हैं, तब आप उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। उसी के साथ साथ आपको ये भी पता चलेगा कि आप तो अकेले नहीं हैं, उस डोमेन में और भी ज़्यादा लोग हैं, उस डोमेन में और कौन है और कौन सा कंपनी है, वो किस तरीके से कम्युनिकेट कर रहे हैं अपने ऑडियंस के साथ, इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको आप एज अ बेंचमार्क भी यूज़ कर सकते हैं। और उसी के साथ साथ आपको एक ह्यूमन टच देना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि भाई मेल पे मेल भेज रहे, टेक्स्ट पे टेक्स्ट भेज रहे, ह्यूमन टच रहना ज़रूरी है। पर्सनलाइजेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इस जगह पे। यहाँ पे आपको अपने कस्टमर के साथ कम्युनिकेट करना पड़ेगा, बात करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि फ़ोन पे बात करना है, आप अब मैसेज के माध्यम से, टेक्स्ट के माध्यम से, कमेंट के माध्यम से आपको कम्युनिकेट करना है, बात करना है। जैसे मैं आपके साथ अभी बात कर रहा हूँ, आपको लग रहा होगा कि आप किसी दोस्त के साथ बात कर रहे हैं, मैं ऐसा तो नहीं कर रहा हूँ आज हम इसके बारे में ऐसे नहीं कर रहे हैं, अब मैं आपके साथ कम्युनिकेट कर रहा हूँ, मैं हंसते खेलते आपके साथ बात कर रहा हूँ, जैसे मैं अपने दोस्तों के साथ बात करता हूँ उसी तरीके से आपका बॉडी लैंग्वेज भी होना पड़ेगा और आपको अपने फॉलोअर्स के साथ एक पर्सनल कनेक्शन बनाने की कोशिश करनी चाहिए। और यहाँ पे आपको फॉलोअर्स को फॉलोअर्स की तरह एकदम मैल ट्रीट तो एकदम नहीं करना चाहिए, उनको अपने एज ए फ्रेंड के साथ, अपने दोस्त जैसा आपको ट्रीट करना, अपनी फैमिली जैसा ट्रीट करना है, यानी वो आपके डिजिटल एक फैमिली हो जाते हैं। यानी आपको अपने ऑडियंस के साथ एक रिलेशनशिप फॉर्म करना है और हमेशा जब भी आप रिप्लाई करते हैं एट द रेट इस्तेमाल कर सकते हैं, ट्विटर में, इंस्टाग्राम में, फेसबुक में, यूट्यूब में भी आप इस टेक्निक को इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी के साथ साथ कोई भी क्वेश्चन क्वेरी अगर पूछता है तो उसको आप रिवर्ट बैक कर सकते हैं, रिप्लाई कर सकते हैं एट द रेट मेंशन या उसका यूजर नेम मेंशन करके। सिर्फ रीट्वीट नहीं, उनको आप रिस्पॉन्स दीजिए, कमेंट कीजिए। कमेंट करने में कितना टाइम लगता है, वॉइस टाइपिंग करके कर लीजिए, जल्दी हो जाएगा। और उसी के साथ साथ आप कॉन्वर्सेशन तैयार करने की, कॉन्वर्सेशन स्टार्ट करने की कोशिश कीजिए अपने ऑडियंस के साथ। और ये एक लॉन्ग टर्म कमिटमेंट होता है, यहाँ पे आपको अपना शेड्यूल भी बना के चलना पड़ेगा, यानी दो दिन दो वीडियो बनाया खत्म हो गया, ऐसा नहीं होता। ये आपको कॉन्टिन्यूसली चलाते रहना पड़ेगा, एफर्ट डालते रहना पड़ेगा। इसलिए हमेशा अपना एक शेड्यूल बनाएं और शेड्यूल को मैक्सिमाइज कीजिए ताकि आपका जो कंटेंट है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आसानी से पहुंच सके। इस पे आपको ध्यान रखना है। जब भी आप Social Media को यूज़ करते हैं, आपका प्राइमरी टारगेट होना चाहिए कैसे मैं हेल्प कर सकता हूँ रादर देन सेलिंग। बहुत सारे लोगों को वो डायरेक्ट सेल्स पर प्रोसेस अच्छा नहीं लगता। मैं आपको अगर कहूँगा कि नहीं आप अकाउंट बनाओ, आप हमारा प्लेटफॉर्म यूज़ करो, you will not be interested. हम आपको हेल्प कर रहे हैं, इसके माध्यम से आपका एक ट्रस्ट बिल्डअप होता है, आपको लगता है नहीं ये कंपनी रिलायबल है, ये प्लेटफॉर्म रिलायबल है, इसलिए आप Teachmore को इस्तेमाल करेंगे अपने कोर्सेज को सेल करने के लिए, अपनी एकेडमी को लॉन्च करने के लिए। तो यहाँ पे आपका फोकस होना चाहिए कि कैसे आप अपने ऑडियंस को, अपने कस्टमर को हेल्प कर पाएंगे। उसी के साथ साथ सेल तो करेंगे, पर प्राइमरी ऑब्जेक्टिव होना चाहिए कैसे उनको हेल्प कर पाएंगे, उनको सोल्यूशन प्रोवाइड कर पाएंगे। इसलिए कुछ टिप्स आपके लिए है। मास रिप्लाइंग है कि hello hello thank you thank you thank you, ऐसा करके आपको यूज़ नहीं करना है। बहुत लोग व्हाट्सएप बॉट इस्तेमाल करते हैं, ईमेल इस्तेमाल करते हैं, मास ईमेल यूज इस्तेमाल करते हैं, वो नहीं करना है। और अपने जो ऑडियंस है वो क्वेश्चन अगर पूछती है तो उसको टाइमली रिस्पॉन्स दीजिए। आप अगर चार हफ्ते बाद अगर रिस्पॉन्स देते हैं, दो साल बाद अगर आप <laughs> रिस्पॉन्स देते हैं तो कोई फ़ायदा नहीं है। उसी के साथ साथ आपका अगर कस्टमर या ऑडियंस अगर पूछता है कोई भी टॉपिक के ऊपर, अगर क्वेरी आती है क्वेरी आती है, try to address them, try to give them the solution on that topic which will engage your customers, your audience more and more. उसी के साथ साथ आपके अकाउंट्स को भी, यानी Social Media में जितने आप अकाउंट कर रहे हैं उसको आप सही तरीके से ऑप्टिमाइज कीजिए। कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। ऑप्टिमाइज करने का बहुत ही सिंपल तरीका है, उसको क्लियर कट फुलफिल करके साफ सुथरा करके ऑर्गेनाइज करके रखिए। यानी इमेजेस इस्तेमाल ज़्यादा कीजिए, टेक्स्ट पढ़ने का किसी के पास टाइम नहीं है, वीडियो बनाइए, इमेजेस इस्तेमाल कीजिए, विजुअल्स को ज़्यादा इस्तेमाल कीजिए, कीवर्ड्स को इस्तेमाल कीजिए ताकि आपको एसईओ में एडवांटेज मिले। उसी के साथ साथ आपके अकाउंट इन्फॉर्मेशन को भी फिल आउट कीजिए, जैसे आपका फोटो हो गया, डिटेल्स हो गया, एड्रेस हो गया, कॉन्टैक्ट आईडी हो गया, ईमेल आईडी हो गया, इसको आप ज़रूर मेंशन कीजिए। और कुछ क्विक टिप्स मैं आपको बताता हूँ। रेलेवेंट कीवर्ड्स को इस्तेमाल कीजिए अपने प्रोफाइल में ताकि आपको एसईओ में फ़ायदा मिले, ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपको डिस्कवर कर पाएंगे। उसी के साथ साथ अपने कंटेंट को शेयर कीजिए अपने इंडस्ट्री के अंदर। अगर आप एडटेक में हैं, अगर आप फाइनेंस में हैं, अगर आप लीगल में हैं, आप उसी इंडस्ट्री में उसको शेयर कीजिए। लिंक्डइन, ट्विटर, यूट्यूब, फेसबुक के माध्यम से, ग्रुप्स के माध्यम में से कर पाएंगे। और जितने भी पॉपुलर अकाउंट्स हैं यानी इन्फ्लुएंसर्स हैं, उनको आप रीच आउट कीजिए, उनके साथ बात कीजिए कि मैं ऐसा शुरू कर रहा हूँ, आप मुझे थोड़ा सा इंडोर्स कर दीजिए, मेरे साथ आप थोड़ा सा बात कीजिए, आपको मैं एक इंटरव्यू लेना चाहता हूँ। तो ऐसे आप डेफिनेटली अपने बिजनेस को, अपने ब्रांड को डेफिनेटली प्रमोट कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचा सकते हैं। और सबसे बड़ा चीज़ है अपनी प्रेजेंस को लोगों तक पहुंचाना, आप खुद को एस्टैब्लिश करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। Social Media के माध्यम से आप लॉन्ग टर्म अपने कस्टमर के साथ या ऑडियंस बेस के साथ रीच आउट कर सकते हैं। अलग अलग प्लेटफॉर्म्स हो जाता है, उसको आप इंटीग्रेट कर सकते हैं। बहुत सारे सॉफ्टवेयर हो जाते हैं, एक सॉफ्टवेयर के माध्यम से आप अलग अलग प्लेटफॉर्म में डायरेक्टली आप पब्लिश कर सकते हैं। बहुत सारे एडवांटेज हो जाते हैं। जेपियर ऐसे बहुत सारे टूल्स होते हैं जो अवेलेबल हैं मार्केट में, पेड, नॉन पेड, फ्री, बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर आपको मिल जाते हैं या प्लेटफॉर्म आपको मिल जाते हैं। और सबसे बड़ा चीज़ है कि आपको एक्टिव रहना पड़ेगा, क्योंकि ये कम्युनिकेशन चैनल है, कम्युनिकेशन चैनल को तोड़ना नहीं है, आपको रेगुलरली पोस्ट करना है। शेड्यूल पोस्ट अगर आप रेगुलरली नहीं कर पाते हैं तो शेड्यूल पोस्ट कर दीजिए, वो अपने आप ही पब्लिश होते रहेगा। और कोशिश करें कि फ्रेश कंटेंट को इस्तेमाल करें, तो ना कि आपका पुराना कंटेंट है उसी को रिसाइकल करके आप चला रहे हैं। ये मिस्टेक मत कीजिएगा, क्योंकि आपकी ऑडियंस आपसे ज़्यादा स्मार्ट है। आप तो स्मार्ट है ही, पर वो भनक उनको लग जाती है कि भाई आप रिसाइकल करके चला रहे हो। जो लेटेस्ट ट्रेंड है उस पर डेफिनेटली फोकस कीजिएगा। अगर उस पर आपके ऑडियंस का इंटरेस्ट है तो डेफिनेटली उसको आप एड्रेस भी कीजिएगा। नेक्स्ट हो जाता है कि don't be afraid to pay.
जब आप शुरू कर रहे हैं तो आपको ज़्यादा ट्रैक्शन नहीं मिलेगा, ज़्यादा ऑडियंस नहीं मिलेगा। So don't be afraid to pay. यहाँ पे पेड एडवर्टाइजमेंट के माध्यम से आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सकते हैं, आप अपने Social Media को रैपिडली ग्रो कर सकते हैं, अपने डिजायर्ड ऑडियंस तक डायरेक्टली पहुँच सकते हैं, क्योंकि आप एनालाइज कर पाओगे और ये आपको लॉन्ग टर्म में बेहतर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट भी देता है। आपने तो Social Media बहुत यूज़ कर लिया, पर अगर आपको पता ही नहीं कि कौन सा टूल काम नहीं कर रहा है, कौन सा पोस्ट काम कर रहा है, कौन सा कीवर्ड काम नहीं कर रहा है, तो फिर कैसे चलेगा। इसलिए आप चैनल इनसाइट्स को इस्तेमाल कीजिए, एनालिटिक्स को इस्तेमाल कीजिए। आपको ये फिगर आउट करना पड़ेगा आपका ऑडियंस कहाँ से आ रहा है, कौन से एज ग्रुप का है, उसका इंटरेस्ट क्या होता है, कब वो आपका वीडियो देख रहा है, कब वो आपका जो पोस्ट है उसको फॉलो कर रहा है, अनफॉलो कर रहा है, या उसका इंटरेस्ट कहाँ पे पीक कर रहा है, कहाँ पे नीचे जा रहा है। तो ये चीज़ आप एनालिटिक्स के माध्यम से आप आराम से कर सकते हैं एनालाइज, और ये आपके फर्दर Social Media स्ट्रैटेजी को स्ट्रॉन्ग करता है। और उसी के साथ साथ ऐसा कंटेंट बनाइए जो लोग देखना चाहते हैं, किसी को कॉपी मत कीजिए, किसी का इवेंट की थंबनेल भी कॉपी कर देते हैं, ऐसा मत काम कीजिए। आप दूसरे का कंटेंट का स्टाइल इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब हाँ ये कंटेंट ये कंटेंट अगर कंबाइन करके देता हूँ तो मेरे ऑडियंस को फायदा होगा, उस तरीके से आप कर सकते हैं, पर कॉपी पेस्ट का काम मत कीजिए। और जो भी आपका एक कंफर्टेबल वे होता है, be comfortable and be genuine with whatever that you doing, because लोगों को पता चल जाता है अगर आप अनकंफर्टेबल हैं, अगर आप फेक कर रहे हैं। So please make sure that social media में you are comfortable and genuinely trying to connect with your audience and trying to help them. तो ये था आज का video. I hope this video was helpful to you. और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है डेफिनेटली हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा, हम आपको डेफिनेटली मदद करेंगे। उसी के साथ साथ लाइक शेयर सब्सक्राइब तो बनता ही है। और कौन सा टॉपिक आप जानना चाहते हैं, कौन से टॉपिक के बारे में आप और इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, डेफिनेटली मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Thank you very much for watching this video.